हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं पत्ता गोभी गाजर मटर की सब्ज़ी। ये बहुत ही स्वादिष्ट और पौष्टिक भी है और बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए इसे बनाना सीखते हैं। सबसे पहले हमने इसमें टू टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल को गर्म कर लिया है और इसमें वन टीस्पून ये मेथी के दाने हैं, इसे ऐड कर देंगे। इसे क्रैकल होने तक हमें पकाना है और वन फोर्थ टी स्पून इसमें हींग ऐड कर देंगे। इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और इसके बाद हमें हरी मिर्च हमने इसे चॉप कर लिया है। दो से तीन हरी मिर्चें हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसे भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। और ये हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और इसे हमने लंबे लंबे पीसेस में कट कर लिया है और इसे अब हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है और ये सारा काम हमें मीडियम फ्लेम पे करना है। और ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें हमें गाजर ऐड कर देना है। हमने दो गाजर ली थी, ये छोटी गाजर थी, आप चाहे तो एक बड़ी गाजर भी ले सकते हैं। और इसके बाद हमने हाफ़ कप मटर भी ऐड कर दिया है और इसे हमें सबसे पहले भूनना है और इसके बाद हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, और ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। और इसके बाद हमें इसमें सॉल्ट ऐड कर देना है जिससे कि ये अच्छी तरीके से पक जाए और ये जो मटर हैं बहुत ही अच्छी तरीके से कुक हो जाएँगे। और इसे हमें कवर करके पकाना है जब तक गाजर और मटर पक ना जाए। और इसे हमें कवर करके पाँच मिनट तक कुक करना है क्योंकि फ्रेश वाले मटर हैं तो बहुत जल्दी ये पक जाते हैं। और इसके बाद हमें ये लेना है पत्ता गोभी और हाफ़ पत्ता गोभी हमने लिया है और इसे अच्छी तरीके से चॉप कर दिया है और इसको हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब हमें इसे मिक्स करना है और जो गाजर मटर है और पत्ता गोभी है सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। और इसे बनने में बहुत ही कम टाइम लगता है और इसे हमें कवर करके पकाना है जिससे कि सारी जो सब्ज़ियाँ हैं वो अच्छी तरीके से कुक हो जाएँ। और ये जो सब्ज़ी है इसने हल्का सा पानी छोड़ दिया है। अब इसमें हमें ऐड करना है वन टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट। आप चाहे तो जिंजर गार्लिक जो है कुटा हुआ भी यूज़ कर सकते हैं, चॉप किया हुआ भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे अब हम इस सब्ज़ी में ऐड करके मिक्स करेंगे और इससे जो है इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। वन टीस्पून हमें इसमें धनिया पाउडर ऐड करना है और इसे भी मिक्स कर देंगे।
अब इसमें हमें कैविटी बीच में बनानी है और इसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ का टमाटर लेंगे जिसे चॉप कर लिए हैं और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे। चारों तरफ़ से इसे कवर कर देंगे जिससे कि ये जो टमाटर हैं वो अच्छी तरीके से गल जाएँ और इसे हमें कवर करके दो से तीन मिनट तक कुक करना है। और ये देखिए हमारे जो टमाटर हैं बहुत ही अच्छी तरीके से गल चुके हैं और अब हमें इसे खुला ही पकाना है। आप चाहे तो फ्लेम को थोड़ा सा तेज़ कर सकते हैं और सब्ज़ी को अच्छी तरीके से भुनना है। जितनी अच्छी सब्ज़ी भुनेगी उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अब इसमें हमने ऐड किया है धनिया। धनिया जो है बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है सब्ज़ी में और ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद होता है। और ये देखिए हमारी जो सब्ज़ी है बन के रेडी हो चुकी है। तो इस सब्ज़ी को आप एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। इससे मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेंगे। अब मैं मिलूँगी अपनी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक देखते रहिए CHEF POONAM GHAR KI RASOI।